Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो में टॉप 100 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहते हैं। ये जो क्वेश्चंस होंगे ये Most Expected रिपीटेड क्वेश्चंस होंगे आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। और ये जो 100 क्वेश्चंस होंगे इसकी हम एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, तो हफ्ते में आपको दो या फिर एक वीडियो हर हफ्ते आपको प्रोवाइड कराई जाएगी 100 Most Expected या फिर रिपीटेड क्वेश्चंस की। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं सबके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। इसके अलावा एग्जाम फोकस जो वीडियोस होती हैं वो आपको ऑलरेडी हमारे चैनल पे प्रोवाइड कराई जाती हैं, तो आप उनको स्पेशली देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, in which year UNO was awarded the Nobel prize. तो यूएनओ जो है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है इनको नोबेल प्राइज दिया गया था कौन से साल में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 2001। तो 2001 में यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था। अब इंडियन जितने भी रहेंगे जिनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया है वो आप जरूर ध्यान रखें, एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, जरूर पूछा जाएगा। तो अभी करंट टाइम में पीछे 2020 के नोबेल प्राइज दिए गए थे वो आप जरूर ध्यान रखें, उसमें हर एक क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा 2021 में अब करंट टाइम में नोबेल प्राइज दिए जाएंगे तो वो तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके एग्जाम्स के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who introduced the permanent settlement in Bengal. तो बंगाल के अंदर परमानेंट सेटलमेंट जो लाया गया था, जो इंट्रोड्यूस किया गया था, ये किसके द्वारा किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस जो है इनके द्वारा इंट्रोड्यूस करा गया था परमानेंट सेटलमेंट को बंगाल के अंदर। अब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बंगाल विभाजन जो हुआ था, जो बंगाल पार्टीशन हुआ था, ये कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पाँच, नाइनटीन जीरो फाइव में बंगाल पार्टीशन हुआ था। आपको ईयर याद रखना है। The first newspaper which was published in India was, India के अंदर जो पहला न्यूज़पेपर पब्लिश किया गया था उसका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा the Bengal Gazette. The Bengal Gazette जो है ये भारत का पहला न्यूज़पेपर था जो कि पब्लिश किया गया था इंडिया के अंदर। इसके अलावा जो महात्मा गांधी रहेंगे उनके द्वारा कौन से न्यूज़पेपर हैं जो कि पब्लिश करे गए थे, राजा राम मोहन रॉय रहेंगे, तो इन सब के द्वारा जो जो न्यूज़पेपर लॉन्च करे गए थे वो आपको पता होने चाहिए, उनके नाम एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो उसकी एक सेपरेट वीडियो रहेगी जो कि आपको चैनल पे मिल जाएगी। Who was the Governor General of India at the time of revolt of 1857? तो 1857 का जो रिवॉल्ट हुआ था उससे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो गवर्नर जनरल कौन थे 1857 के रिवॉल्ट के टाइम पे? तो हमारा आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग जो थे ये गवर्नर रहेंगे, गवर्नर जनरल थे रिवॉल्ट ऑफ 1857 के टाइम पे। अब आपसे पूछा जाता है कि 1857 में लखनऊ में किसने लीड करा था, कानपुर में किसने लीड करा था, मेरठ में किसने लीड करा था, तो अलग-अलग जगह से आपसे पूछा जाता है कि किस-किस के द्वारा लीड करा गया था। तो उस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान रखें, उस टाइप के क्वेश्चंस भी आप एक बार ज़रूर पढ़ लें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who was the first women जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट? तो सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन थी? तो अभी आपको पता होगा कि चीफ जस्टिस जो होते हैं आज तक वो महिला नहीं बनी है, लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि वुमेन जज, तो जज महिला बन चुकी हैं, तो पहली महिला जज कौन थी सुप्रीम कोर्ट में? तो हमारा आंसर हो जाएगा एम फातिमा बीवी। एम फातिमा बीवी जो है ये पहली महिला जज रहेंगी सुप्रीम कोर्ट की। तो ये जो क्वेश्चन हो जाता है ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। When was the Indian national flag adopted? Indian national flag जो अडॉप्ट किया गया था ये कब किया गया था, कौन सी डेट को किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 22 जुलाई 1947। तो 22 जुलाई 1947 को जो हमारा नेशनल फ्लैग है, ट्राई कलर जो नेशनल फ्लैग है हमारा, उसको अडॉप्ट किया गया था। अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बता देते हैं 2000 क्वेश्चंस की एक ई बुक रहेगी जो कि आपको 99 रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है, जिस पे आपको फ्लैट 67% ऑफ मिल रहा है। अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए रहती है क्योंकि आप किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हैं तो उसकी जो हर एक शिफ्ट रहेगी उसमें आपको 7 से 8 क्वेश्चन इस ई बुक से डायरेक्ट मिल जाते हैं। तो ये जो ई बुक रहेगी इसमें आपको 500 साइंस के क्वेश्चन मिलेंगे, 500 स्टैटिक gk के क्वेश्चन हैं, 500 करंट अफेयर रहेगा 2020 का और 500 बेसिक general knowledge के क्वेश्चन रहेंगे। और अगर आपको करंट अफेयर चाहिए 2021 का, तो 2021 का जनवरी से जून तक का करंट अफेयर की भी ई बुक रहेगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको भी बाय कर सकते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। अगर आपको डाउनलोड करने में कोई इशू आता है तो ये हमारी मेल आईडी रहेगी, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, In which year planning commission was formed? तो प्लानिंग कमीशन को कौन से साल में फॉर्म किया गया था? आपको पता होगा जवाहरलाल नेहरू के रिकमेंडेशन के थ्रू इसको फॉर्म किया गया था, तो कौन सा ईयर रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1950। 1950 में प्लानिंग कमीशन को फॉर्म किया गया था। प्लानिंग कमीशन का नाम बदलकर कर दिया गया है नीति आयोग। तो अब करंट टाइम में नीति आयोग के नाम से प्लानिंग कमीशन को चेंज कर दिया गया है। अब जो नीति आयोग की अगर हम बात करें तो 2015 में स्टैब्लिश किया गया था। उसके करंट टाइम में हेड कौन है? तो जो नीति आयोग होता है उसके जो भी करंट टाइम में प्राइम मिनिस्टर होते हैं वो हेड होते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हेड है नीति आयोग के। Sariska national park is located in which state of India? Sariska national park कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान स्टेट में लोकेटेड है Sariska national park. Which of the following is a traditional painting of Orissa state? Orissa state की ट्रेडिशनल पेंटिंग आपको पता होगी, हमारा आंसर हो जाएगा पटचित्र। पटचित्र जो है ये एक ट्रेडिशनल पेंटिंग है उड़ीसा स्टेट की, जो कि एक जो कि इंडिया की सबसे ओल्डेस्ट पेंटिंग में मानी जाती है। Which of the following is an ancient book written by Banabhatta? Banabhatta जो है इनके द्वारा कौन सी बुक लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कादम्बरी। और आपको पता होगा हर्ष चरित्र जो है, जो कि हर्षवर्धन जो है उनकी लाइफ के ऊपर लिखी गई है, वो भी लिखी गई है बाणाभट्ट के द्वारा। तो दोनों बुक रहेंगी, इंपॉर्टेंट रहती हैं, दोनों लिखी गई हैं बाणाभट्ट के द्वारा।
Matki is a popular folk dance of which Indian state? तो मटकी जो है ये एक इंडिया का पॉपुलर फोक डांस है, कौन सी स्टेट का रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश स्टेट का डांस रहेगा मटकी डांस, जो कि एक पॉपुलर फोक डांस है। मध्य प्रदेश जो स्टेट है सबसे ज़्यादा इंडिया में फॉरेस्ट कवर जो है वो कहाँ पे है? तो वो रहेगा मध्य प्रदेश स्टेट में। और मध्य प्रदेश स्टेट में ही इंडिया के सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क हैं, जो कि रहेंगे ग्यारह national park. Which dynasty was founded by Qutubuddin Aibak? Qutubuddin Aibak के द्वारा कौन सी डायनेस्टी फाउंड करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा स्लेव डायनेस्टी। स्लेव डायनेस्टी को ममलुक डायनेस्टी के नाम से भी जाना जाता है। ये फाउंड करी गई थी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा और ये एक दिल्ली सल्तनत की डायनेस्टी रहेगी। और जो इकलौती महिला रूलर हैं जिन्होंने शासन करा है दिल्ली सल्तनत की, वो कौन रहेंगी? तो वो रहेंगी रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान जो है वो भी स्लेव डायनेस्टी की ही एक रूलर रहेंगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Under which article of Indian Constitution Hindi is declared as the official language? तो हमारी करंट टाइम में टोटल 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, उसमें हिंदी जो है उसको ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर किया गया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से आर्टिकल के थ्रू? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 343। आर्टिकल 343 के थ्रू इंडिया में जो हिंदी लैंग्वेज है उसको एक ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर किया गया था। Who was the president of Congress during Belgaum session of 1924? तो अगर इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करी जाए तो उसमें जो 1924 का जो सेशन होता है उससे सबसे ज़्यादा आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि 1924 का जो सेशन था ये इसके प्रेसिडेंट कौन थे? तो आपको पता होगा हमारा आंसर हो जाएगा महात्मा गांधी। महात्मा गांधी प्रेसिडेंट थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के 1924 के सेशन के। आपसे सेशन का नाम भी पूछा जाता है तो बेलगांव सेशन रहेगा जिसकी प्रेसिडेंसी करी थी महात्मा गांधी ने। Which of the following vitamin helps in the absorption of calcium? तो हमारी बॉडी में जो कैल्शियम एब्जॉर्ब किया जाता है उसमें कौन सा विटामिन होता है जो कि हेल्प करता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विटामिन डी। विटामिन डी जो होता है ये हेल्प करता है एब्जॉर्प्शन में कैल्शियम को। जो कैल्शियम होता है उसको हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब किया जाता है विटामिन डी के थ्रू। विटामिन डी का सबसे बड़ा सोर्स क्या होता है? तो सनलाइट जो है वो विटामिन डी का सबसे बड़ा सोर्स है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Orang National Park is located in which state of India? Orang National Park कहाँ पे है? कल की ही वीडियो में हमने डिस्कस करा है। हमारा आंसर हो जाएगा असम। असम स्टेट में लोकेटेड है Orang National Park. Which day in India is observed as the Civil Services Day? Civil Services Day कौन से दिन को मनाया जाता है भारत में? तो हमारा आंसर हो जाएगा 21 अप्रैल। 21 अप्रैल को सिविल सर्विसेज डे के रूप में मनाया जाता है हिंदुस्तान में। Who is the author of the book The Blue Umbrella? The The blue umbrella book किसके द्वारा लिखी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा रस्किन बॉन्ड। एक इंडिया के काफी फेमस ऑथर रहेंगे, इनके द्वारा बुक लिखी गई है the blue umbrella. A suitable boy जो बुक है मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती है, विक्रम सेठ की रहेगी। The God of small things Arundhati Roy की रहेगी, जिसके लिए, जिसके, जिस बुक के लिए इनको मैन बुकर प्राइज से सम्मानित किया जा चुका है। खुशवंत सिंह जो है इनको भी पद्म भूषण पद्मश्री से सम्मानित किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। अ ट्रेन टू पाकिस्तान जो बुक है वो खुशवंत सिंह के द्वारा लिखी गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Umling La pass seen recently in news is located in. तो उमलिंग ला पास जो कि करंट टाइम में भी न्यूज़ में चल रहा है, अगर आपका कोई एग्जाम चल रहा है उससे पहले कोई चीज़ न्यूज़ में चल रही है तो उससे रिलेटेड आपको पूरी उससे डाटा जो होता है वो आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से पता होना चाहिए। तो उमलिंग ला पास जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लद्दाख। तो लद्दाख जो कि करंट टाइम में यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, वहाँ पे लोकेटेड है उमलिंग ला पास। पासेस जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो पासेस की आपको जल्दी एक सेपरेट वीडियो हमारे चैनल पे प्रोवाइड कराई जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following scientist invented dynamite? Dynamite किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था? अगर आप हमारी रेगुलर वीडियोस देखते हैं तो आपको पता होगा अल्फ्रेड नोबल के द्वारा डायनामाइट की खोज करी गई थी और अल्फ्रेड नोबल के नाम पे ही नोबेल प्राइज को रखा गया है। और ये कौन सी कंट्री से रिलेटेड रहेंगे? तो स्वीडन जो कंट्री है वहाँ के एक सिटीजन थे अल्फ्रेड नोबल। मतलब जो नोबेल प्राइज होता है वो जो स्वीडन कंट्री है उसके द्वारा ही प्रेजेंट किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which part of, which part of a plant cell traps sunlight to make sugar? तो जो प्लांट सेल होता है उसका कौन सा पार्ट होता है जो कि सनलाइट को इकट्ठा करता है और शुगर के फॉर्म में बनाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट जो होता है ये प्लांट के सेल का एक पार्ट होता है जो कि ट्रैप करता है सनलाइट को और उससे जो शुगर होती है उसका फॉर्मेशन करता है, या फिर फूड बोल सकते हैं हम, जो फूड फॉर्मेशन होता है वो क्लोरोप्लास्ट जो होता है वो सनलाइट को यूज करके करता है प्लांट सेल में। यहाँ पर जो शुगर है ये उनका फूड रहेगा, जो प्लांट का फूड होता है उसकी बात हो रही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who was the chairman of the drafting committee of the Constitutional Assembly of India? सबको पता होगा डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो थे ये चेयरमैन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के। The first education minister of independent India, पहले एजुकेशन मिनिस्टर कौन थे? तो अब्दुल कलाम आजाद। तो ये पहले एजुकेशन मिनिस्टर रहे थे इंडिया के इंडिपेंडेंस के बाद, तो ये सबको पता होता है। ये जो क्वेश्चंस हैं ये मल्टीपल रिपीटेड क्वेश्चंस हैं जो कि बार-बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो कुछ क्वेश्चंस काफ़ी ईजी होते हैं जो कि बार-बार रिपीट होते हैं और कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो कि टफ होते हैं। तो इसमें सब क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कराए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Kudankulam nuclear power plant in Tamil Nadu is set up in collaboration with, तो हमारा आंसर हो जाएगा रशिया। लेकिन यहाँ पे जो ये क्वेश्चन है, रशिया का जो क्वेश्चन है, ये आपसे नहीं पूछा जाता, इसकी चांसेस काफ़ी कम रहेगी आपसे पूछे जाने की। आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा कि कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है ये कौन सी स्टेट में है, तो आपको ध्यान रखना है कि तमिलनाडु स्टेट में रहेगा कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट, जो कि कोलेब्रेशन में बनाया गया है रशिया के साथ मिलके। Which of the following is a disease caused by protozoa? Protozoa के द्वारा कौन सी डिसीज होती है, बीमारी होती है जो कि होती है, तो हमारा आंसर हो जाएगा काला अजर। काला अजर जो है ये एक बीमारी होती है जो कि प्रोटोजोआ से रिलेटेड होती है, प्रोटोजोआ की वजह से होती है। Which among the following financial institute was nationalised in 1949? हमारी जो करंट अफेयर की वीडियो है उसमें हमने काफ़ी बार डिस्कस करा है। हमारा आंसर हो जाएगा Reserve Bank of India. Reserve Bank of India के तीन साल होते हैं जो कि आपको इंपॉर्टेंट होते हैं, एग्जाम में पूछे जाते हैं। 1935 में आरबीआई स्टैब्लिश किया गया था, 1937 में कोलकाता से मुंबई इसका जो हेडक्वार्टर है वो शिफ्ट कर दिया गया था, और 1949 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को नेशनलाइज किया गया था। तो तीन ईयर होते हैं 1935, 1937 और 1949, जो कि आपको ध्यान रखने हैं। Which among the following is the oldest mountain hill range in India? तो ये क्वेश्चन काफी ज्यादा बार आपके एग्जाम्स में पूछा गया है, तो हमारा आंसर हो जाएगा अरावली हिल्स। तो अरावली हिल्स जो है ये इंडिया की सबसे पुरानी माउंटेन रेंजेस हैं या फिर हिल रेंजेस हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में काफी ज्यादा पूछी जाती है। Which city will host the 2023 AIBA Men's World Boxing Championship? तो मेंस वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप जो होने वाली है 2023 में, वो कौन सी सिटी होस्ट करेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा ताशकंद। ताशकंद जो सिटी है ये होस्ट करने जा रही है 2023 का बॉक्सिंग चैंपियनशिप। अब अगर आपसे कंट्री आपसे एग्जाम में दे दी जाए तो आप कैसे ध्यान रखेंगे? तो ताशकंद जो जगह है, जो सिटी रहेगी, ये कहाँ पे है? तो ये है उज्बेकिस्तान में। तो आपको ऑप्शन में उज्बेकिस्तान भी मिल सकता है। When is the World Malaria Day observed? World Malaria Day कब होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 25 अप्रैल। हर साल 25 अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड मलेरिया डे के रूप में। डेज के ऊपर भी एग्जाम्स में क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, तो डेज की सेपरेट वीडियो भी आपको मिलेगी थीम के साथ, आप उसको चैनल पे जाके देख सकते हैं। Comptroller and Auditor General of India is appointed by the, तो यहाँ पे भी जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है ज़्यादा कि कैग ऑफिसर जो होते हैं वो कौन से आर्टिकल से रिलेटेड होते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा आर्टिकल 148। और आपसे मनी बिल जरूर पूछा जाता है, तो 110 जो आर्टिकल होता है 110, वो मनी बिल से रिलेटेड होता है, और आर्टिकल 148 रहेगा कैग ऑफिसर से रिलेटेड। अब जो कैग ऑफिसर होते हैं इनको किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रेसिडेंट। ज़्यादातर जितनी भी अपॉइंटमेंट होती है वो प्रेसिडेंट के द्वारा ही करी जाती हैं, तो इसका आंसर भी हो जाएगा president.
Where is the Cardamom hill located? अब आपको ध्यान रखना है कि कार्डमम हिल जो है, जो हमारी साउथ, साउथ मोस्ट जो हिल है वो कौन सी हिल रहेगी, तो वो रहती, तो वो रहती है कार्डमम हिल्स। तो साउथ मोस्ट रहेगी तो साउथ में कौन सी हमारी स्टेट हो जाएगी, तो हमारा आंसर हो जाएगा केरला। केरला जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है कार्डमम हिल्स, जो कि सदर्न मोस्ट हिल रहेगी इंडिया की। Where is the tomb of Sher Shah Suri located? Sher Shah Suri का जो टॉम्ब है ये कहाँ पे लोकेटेड है? अब सबको पता होता है कि बिहार स्टेट में लोकेटेड है, लेकिन आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन जो है ये बिहार स्टेट के ही मिल गए, तो आपको जो सिटी रहेगी वो भी ध्यान रखनी है। तो हमारा आंसर हो जाएगा सासाराम। सासाराम जो जगह है बिहार में, वहां पे टॉम्ब रहेगा शेरशाह सूरी का, तो ये आपको सासाराम जो जगह है ये भी ध्यान रखनी है। Which is the highest point in the Aravalli ranges? तो अरावली हिल्स हमने डिस्कस करा, सबसे बड़ी हिल है इंडिया की। अब उसका जो हाईएस्ट पॉइंट है वो क्या है, तो हमारा आंसर हो जाएगा गुरु शिखर। गुरु शिखर जो है ये हाईएस्ट पॉइंट है अरावली रेंजेस का या फिर अरावली हिल्स का। When was the right to property removed from the list of fundamental rights? तो फंडामेंटल राइट्स जो होते हैं उसकी लिस्ट में राइट टू प्रॉपर्टी भी था, उसको हटा दिया गया कौन से साल में, तो हमारा आंसर हो जाएगा 1978। तो 1978 में राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया गया था फंडामेंटल राइट्स में से। When did Karnam Malleswari get the Padma Shri? तो पद्मश्री से कर्णम मल्लेश्वरी को कौन से साल में सम्मानित किया गया था, तो हमारा आंसर हो जाए 1999। 1999 में कर्णम मल्लेश्वरी को पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था। लेकिन ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इतना नहीं रहेगा, आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारत की पहली महिला कौन थी जिनके द्वारा ओलंपिक में मेडल जीता गया था वेट लिफ्टिंग में। वेट लिफ्टिंग आपको ध्यान रखना है, तो वेट लिफ्टिंग में कर्णम मल्लेश्वरी के द्वारा सबसे पहला मेडल जीता गया है महिलाओं में इंडिया के लिए, तो ये आपको पता होना चाहिए। और इनके द्वारा ब्रॉन्ज मेडल जीता गया था, कौन से साल में हुआ था, तो 2000 का जो ओलंपिक हुआ था उसमें इन्होंने जीता था। और अब दूसरी महिला कौन बनी है, तो दूसरी महिला अभी टोक्यो ओलंपिक में बनी है, कौन रहेंगी, तो मीराबाई चनू जो हैं वो करंट टाइम में अभी आपको पता होगा वेट लिफ्टिंग में उन्होंने भी सिल्वर मेडल जीता है, तो वो दूसरी महिला बन गई हैं इंडिया की ओलंपिक में वेट लिफ्टिंग में मेडल जीतने वाली। तो ये आपको ध्यान रखना है। और टोक्यो ओलंपिक में जो सबसे पहले भारत को मेडल दिलाया है वो मनुभाई चनू ने ही दिलाया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, With which game was K D Jadhav associated? तो पर्सनैलिटीज कौन से गेम से रिलेटेड हैं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहती है आपके एग्जाम्स के लिए, इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है। और इसकी जो सेपरेट वीडियो रहेगी कि कौन सी पर्सनैलिटी कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, ये हम आपको जल्दी अगले हफ्ते में आपको प्रोवाइड कराएंगे, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा इस वीडियो के लिए। हम आपको इसका जो डाटा है वो हम तैयार कर रहे हैं, ये आपको जल्द हमारी चैनल पे मिल जाएगी। तो के डी जाधव जो है कौन से गेम से एसोसिएटेड है या फिर रिलेटेड है, तो हमारा आंसर हो जाएगा रेसलिंग। रेसलिंग जो गेम है उससे रिलेटेड ही रहेंगे के डी जाधव भी। तो जो फेमस पर्सनैलिटीज होती हैं उनका नाम ध्यान जरूर रखें।
Which of the following pass links the Srinagar to Leh? तो श्रीनगर को लेह से कौन सा पास है जो कि जोड़ता है? तो आपको पता होगा कि जोजिला पास जो है ये एक पास रहेगा जो कि श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। Which is the largest river island in the world? तो दुनिया का सबसे बड़ा रिवर आइलैंड कौन सा है? आपको पता होगा मजूली आइलैंड रहेगा, आसाम स्टेट में आता है। और ये कौन सी रिवर पे है? रिवर जरूर आपको ध्यान रखनी है, पूछी जाती है, तो ब्रह्मपुत्र रिवर पे ये रहेगा। The time period of second five year plan in India was, second five year plan का टाइम पीरियड क्या है? तो जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान होता है वो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। सेकंड फाइव ईयर का रहेगा 1956 से लेकर 61, फर्स्ट का रहेगा 1951 से 56 और थर्ड का रहेगा 1961 से 66। Who was the first chief election commissioner of India? तो भारत के पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुकुमार सेन। सुकुमार सेन भारत के पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे। करंट टाइम में कौन है? तो सुशील चंद्र, न्यू अपॉइंटमेंट रहेगी, तो सुशील चंद्र जो है ये करंट टाइम में चीफ इलेक्शन कमिश्नर है इंडिया के। ये जो क्वेश्चन है काफी ज्यादा चांसेस रहेगी आपके एग्जाम में पूछे जाने की। National Bank for Agriculture and Rural Development, जिसको कि पॉपुलरली नाबार्ड के नाम से जाना जाता है, वॉज एस्टेब्लिश्ड इन, तो हमारा आंसर हो जाएगा 1982। तो 1982 में नाबार्ड जो बैंक है, National Bank for Agriculture and Rural Development, इसको एस्टेब्लिश किया गया था। Which is the eastern most point of India? Most important question, eastern most point कौन सा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा किबिथू। किबिथू जो है ये कहाँ पे रहेगा? तो ईस्टर्न मोस्ट स्टेट कौन सी रहेगी? तो अरुणाचल प्रदेश जो स्टेट है वहां का एक हिस्सा रहेगा किबिथू। अब आपको चारों पॉइंट याद रखने हैं कि इंडिया के ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा है, वेस्टर्न मोस्ट कौन सा है, नॉर्थन कौन सा है और सदर्न कौन सा है। तो अगर नॉर्थ मोस्ट पॉइंट की अगर आपसे पूछी जाए तो वो कौन सा रहेगा? तो इंदिरा कोल जो पॉइंट है ये इंडिया का नॉर्थ मोस्ट पॉइंट है। अब नॉर्थ में कौन सी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी रहेगी? तो लद्दाख रहेगा। तो लद्दाख का एक पार्ट है इंदिरा कोल। अब अगर आपसे पूछा जाए कि वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा है आपका, तो वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट आ जाएगा, तो वेस्टर्न मोस्ट पॉइंट हो जाएगा आपका गौर माता। गौर माता जिसको कि, जिसको कि गौरी मोती के नाम से भी जाना जाता है, तो गौरी मोती बोल सकते हैं आप, या फिर आप गौर माता के नाम से इसको याद रख सकते हैं। तो गौर माता कहाँ पे हो जाएगा? तो आपकी वेस्ट मोस्ट स्टेट कौन सी हो गई? गुजरात। तो गुजरात में रहेगा आपका गौर माता। और अगर आपसे सदर्न मोस्ट पूछ लिया जाए तो सदर्न मोस्ट रहेगा आपका इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट जो है ये एक पॉइंट रहेगा अंडमान निकोबार में। अंडमान निकोबार जो आइलैंड है इंडिया का, वहां पे इंदिरा पॉइंट जो है ये सदर्न मोस्ट पॉइंट है इंडिया का। चारों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखने हैं। Jitu Rai is associated with which sport? Jitu Rai कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा शूटिंग। शूटिंग स्पोर्ट रहेगा जिससे रिलेटेड है Jitu Rai.
Uri dam is located on which river in Jammu Kashmir? तो एक तो क्वेश्चन यही हो गया कि उरी डैम कहाँ पे है, तो जम्मू कश्मीर में रहेगा। उरी से आप ध्यान रख सकते हैं कि उरी में जो बेस कैंप था उस पर हमला हुआ था पाकिस्तान के द्वारा, तो उरी जो जगह है ये जम्मू कश्मीर में है, तो आपको ध्यान रहेगा कि उरी डैम जो है जम्मू कश्मीर में लोकेटेड है। अब आपसे रिवर काफ़ी पूछी जाती है इसकी, तो आपका आंसर हो जाएगा कौन सी रिवर है, तो झेलम रिवर। झेलम जो रिवर है वहां पे लोकेटेड है Uri dam. GST was introduced by which amendment act of the Indian constitution? तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा अमेंडमेंट एक्ट है जिसके द्वारा जीएसटी को इंट्रोड्यूस किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 101 अमेंडमेंट एक्ट। तो 100 तो 101 अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू जीएसटी को भारत के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया था। अब अगर जीएसटी की बात करी जाए तो जीएसटी जो है फुल फॉर्म होती है गुड्स सर्विस टैक्स। जीएसटी जो है सबसे पहले कौन सी कंट्री ने इंप्लीमेंट करा था, तो फ्रांस के द्वारा किया गया था। इंडिया में कौन सी स्टेट में सबसे पहले किया गया, तो आसाम स्टेट में किया गया था। और जो हम फॉलो करते हैं वो कौन सी कंट्री का करते हैं, तो कैनेडियन जीएसटी जो है उसको हम फॉलो करते हैं, उससे सिमिलर हमारा जीएसटी जो है वो रहेगा। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Musi and Bhima are tributary of the river. तो मूसी तो मूसी और भीमा जो है ये कौन सी रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा कृष्णा रिवर। तो कृष्णा रिवर जो है ये साउथ में फ्लो करती है, इसकी रिवर की ट्रिब्यूटरी रहेंगी मूसी रिवर और भीमा रिवर। तो ट्रिब्यूटरीज भी आप जरूर ध्यान रखें। Shore temple is situated in which state of India? तो शोर टेम्पल कहाँ पे है, तो हमारा आंसर है तमिलनाडु। तमिलनाडु में रहेगा Shore temple. Which one of the following is the oldest refining unit in India? सबको पता होगा सबसे पुरानी रिफाइनिंग यूनिट कौन सी है इंडिया में, तो हमारा आंसर हो जाएगा दिग्बॉय। कहाँ पे रहेगी? आसाम में। आसाम में एक जगह है, सिटी रहेगी दिग्बॉय, जो कि इंडिया की सबसे पुरानी रिफाइनिंग यूनिट है। Where is the Dudh Sagar waterfall located? हमने अभी पीछे दो तीन वीडियो में ही डिस्कस करा था कि दूध सागर वाटरफॉल कहाँ पे है, तो हमारा आंसर हो जाएगा गोवा में। गोवा जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है Dudh Sagar falls. Who was the president of India during the emergency of 1975 to 1977? तो आपको पता होगा 1975 से लेकर 77 के बीच में इंदिरा गांधी जो थी वो प्राइम मिनिस्टर थी इंडिया की, उनके द्वारा ही इमरजेंसी इम्पोज कराई गई थी। कौन किसके द्वारा कराई गई थी, तो प्रेसिडेंट को उन्होंने कॉल करके कहा था कि इमरजेंसी जो है वो इम्पोज करी जाए। तो उस टाइम पे प्रेसिडेंट कौन थे, तो हमारा आंसर हो जाएगा फखरुद्दीन अली अहमद। तो फखरुद्दीन अली अहमद जो हैं इन्होंने 1975 से 1977 की जो इमरजेंसी है उसको डिक्लेयर किया था।
The 10 degree channel separates, 10 degree channel किस किस को सेपरेट करता है? तो हमारा आंसर है अंडमान टू निकोबार आइलैंड। तो अंडमान और जो निकोबार आइलैंड है इन दोनों को अलग करा जाता है 10 डिग्री चैनल के द्वारा। Which river is known as Singye Khamben in the valley of Tibet? तो शिंगी खम्बन के नाम से कौन सी रिवर को जाना जाता है तिब्बत में? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडस रिवर। इंडस रिवर को शिंगी खम्बन के नाम से जाना जाता है तिब्बत में। ब्रह्मपुत्र को किस नाम से जाना जाता है? तो ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो यारलुंग त्सांगपो के नाम से जाना जाता है तिब्बत में ब्रह्मपुत्र रिवर को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which one of the following is not correctly matched? तो इनमें से कौन सा ऑप्शन है जो कि करेक्टली मैच नहीं हो रहा? पासेस से रिलेटेड ही क्वेश्चन रहेगा। आप देख सकते हैं कि चार पासेस हैं, चार स्टेट्स हैं, तो इसमें कौन सा आंसर हो जाएगा हमारा? तो हमारा आंसर है पालघाट। पालघाट जो है ये कर्नाटका में नहीं आता। बाकी आप देख सकते हैं नथुला पास कहाँ पे है, तो ये सिक्किम का रहेगा, काफी फेमस इंपॉर्टेंट पास रहता है सिक्किम का। लिपुलेख पास रहेगा उत्तराखंड का, रोहतांग पास रहेगा हिमाचल प्रदेश का। तीनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पासेज हैं इंडिया के। पालघाट पास की अगर बात करी जाए तो केरला और तमिलनाडु इन दोनों स्टेट के बॉर्डर पे आता है पालघाट पास। तो कर्नाटका जो स्टेट है ये रिलेटेड नहीं है पालघाट पास से, तो पालघाट हो जाएगा केरला और तमिलनाडु स्टेट के बॉर्डर पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who was honoured with the Gandhi Peace Prize for the year 2020? तो गांधी पीस प्राइज दिया गया है 2020 में, किसको दिया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा शेख मुजीबुर रहमान। शेख मुजीबुर रहमान को सम्मानित किया गया था 2020 में गांधी पीस प्राइज से। Who developed the polio vaccine? Important question है, पोलियो वैक्सीन किसके द्वारा डेवलप करी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा जोनस साल्क। जोनस साल्क के द्वारा डेवलप करा गया था पोलियो वैक्सीन को। पेनिसिलिन जो है ये पहली एक एंटीबायोटिक रहेगी जो कि डेवलप करी गई थी। अब आपसे पूछा जाता है किसके द्वारा डेवलप करी गई, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है उनके द्वारा डेवलप करा गया था पहली एंटीबायोटिक को, जिसका नाम रहेगा पेनिसिलिन। तो ये आप जरूर ध्यान रखें, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which is the oldest dam in India? India का सबसे पुराना डैम जो है वो कौन सा डैम रहेगा? इसका नाम आपसे पूछा गया है और एग्जाम में पीछे भी काफी बार ये पूछा गया था। तो हमारा आंसर हो जाएगा कलनाई डैम। कलनाई डैम जो है ये इंडिया का सबसे पुराना डैम है और ये किसके द्वारा बनवाया गया था? तो चोला डायनेस्टी जो है उसके रूलर थे करिकला, उनके द्वारा इसको बनवाया गया था। ये आपसे नाम भी पूछा जाता है किसके द्वारा बनवाया गया था और आपसे इसकी स्टेट भी पूछ ली जाती है। तो तमिलनाडु जो स्टेट है वहां पे लोकेटेड है कलनाई डैम। तो आपको स्टेट भी ध्यान रखनी है, इसके फाउंडर भी ध्यान रखने हैं किसके द्वारा बनवाया गया था, ये सब चीजें रहेंगी, आपको ध्यान रखनी है। कलनाई डैम को ही ग्रैंड एनिकट के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, When is the International Yoga Day celebrated? International Yoga Day कब होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा 21 जून। 21 जून को होता है international yoga day.
What was the name of the party formed in 1923 by Motilal Nehru and C R Das? C R Das कौन है? चितरंजन दास। तो हमारा आंसर हो जाएगा स्वराज पार्टी। अब आपको ईयर भी ध्यान हो गया कि स्वराज पार्टी जो है कब फॉर्म करी गई थी, तो 1923 में करी गई थी। किसके द्वारा करी गई थी? तो जवाहरलाल नेहरू के फादर रहेंगे मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास, सी आर दास के द्वारा, इन दोनों के द्वारा फाउंड करा गया था स्वराज पार्टी को 1923 में। Which state will host fourth edition of Khelo India Youth Games of 2021? तो 2021 का जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स होने वाला था ये पोस्टपोन कर दिया गया है 2022 के लिए। अब 2022 की स्टार्टिंग में इसको हेल्ड किया जाएगा, होगा ये। और ये कौन सा एडिशन है? तो ये चौथा एडिशन है। कहाँ पे होगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा हरियाणा पंचकुला। तो पंचकुला जो जगह है हरियाणा में, वहाँ पे होने जा रहा है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 के, जो कि 2022 में होंगे। Daman Diu and Dadra Nagar Haveli merged as union territory on. तो दमन दीव और दादर नागर हवेली ये दोनों अलग-अलग यूनियन टेरिटरीज थी जिनको कि मिलाकर अब एक सिंगल यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। तो ये कब मर्ज हुई? तो हमारा आंसर हो जाएगा 26 जनवरी 2020। तो 26 जनवरी आप सबको पता ही है कितना इंपॉर्टेंट दिन होता है इंडिया का, तो आप ध्यान रख सकते हैं कि 26 जनवरी 2020 को ये दोनों मर्ज हुई थी। Which is the classical dance form of Andhra Pradesh? Andhra Pradesh state का क्लासिकल डांस कौन सा है? तो हमारा आंसर है कुचिपुड़ी। कुचिपुड़ी जो है ये एक क्लासिकल डांस फॉर्म है आंध्र प्रदेश स्टेट का। Vaccine for small pox was discovered by, तो स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन किसने बनाई थी, डिस्कवर करी गई थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा एडवर्ड जेनर। एडवर्ड जेनर के द्वारा डिस्कवर करा गया था स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन को। What was the name of the Pokhran test conducted by India in 1974? तो 1974 में पोखरण का पहला टेस्ट हुआ था और दूसरा जो टेस्ट हुआ था वो हुआ था 1998 में। अब पोखरण टेस्ट जो पहला हुआ था 1974 में, उसका क्या नाम था? तो हमारा आंसर हो जाएगा स्माइलिंग बुद्धा। तो स्माइलिंग बुद्धा जो था ये पहला टेस्ट का नाम रहेगा जो कि पोखरण टेस्ट हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तो ये हुआ था राजस्थान में। पोखरण जो जगह है वो राजस्थान में रहेगी, तो वहां पे इस टेस्ट को कंडक्ट किया गया था। दूसरा टेस्ट भी आपको ध्यान रखना है, 1998 में हुआ था। Coil of the heater is made up of, coil जो होता है हीटर का वो किस चीज से बना होता है? तो हमारा आंसर होगा नाइक्रोम। नाइक्रोम का बना होता है हीटर का coil. Ramvilas Paswan is awarded which award in 2021? तो आप सबको पता ही है 2020 में रामविलास पासवान जो है इनका निधन हो गया था, इनकी डेथ हो गई थी। तो इनको 2021 में कौन से अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पद्म भूषण। पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है रामविलास पासवान को 2021 में। 2021 में पद्म विभूषण कितने दिए गए? तो टोटल 7 पद्म विभूषण दिए गए हैं, 10 पद्म भूषण दिए गए हैं और पद्मश्री दिए गए हैं 102। टोटल 119 पद्म अवार्ड दिए गए हैं 2021 में।
पद्म विभूषण और पद्म भूषण जिन भी लोगों को मिले गए हैं, सत्रह के सत्रह नाम आपको ध्यान रखने हैं, आपके बिल्कुल टिप्स पे होने चाहिए कि किस किस को मिले हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, What is the SI unit of power of lens? Power of lens की एसआई यूनिट क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा डायप्टर। डायप्टर जो होती है ये एसआई यूनिट होती है पावर ऑफ लेंस की। Which of the following enzyme is found in our saliva? तो हमारे सलाइवा में कौन सा एंजाइम प्रेजेंट होता है जो कि फूड जो होता है उसको पचाने में, उसको तोड़ने में मदद करता है? तो आपको पता होगा एमाइलेज जो होता है ये एक एंजाइम होता है जो कि हमारे सलाइवा जो होता है उसमें प्रेजेंट होता है। Blood group was discovered by whom? Blood group की खोज किसने करी? तो हमारा आंसर हो जाएगा लैंडस्टेनर। लैंडस्टेनर के द्वारा खोज करी गई है, डिस्कवरी करी गई है ब्लड ग्रुप की। In which session of the Indian National Congress splits into two parts, moderates and extremist? तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया था, एक पार्ट रहा था मॉडरेट्स का और एक रहा था एक्सट्रीमिस्ट का। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो दो पार्ट में विभाजन हुआ था ये कब हुआ था? तो हमारा आंसर हो जाएगा सूरत सेशन ऑफ 1907। तो सूरत सेशन जो हुआ था 1907 में, उसके अंदर इंडियन नेशनल कांग्रेस का विभाजन किया गया था दो पार्ट में, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट में। Quinine is used for the treatment of which disease? तो काफी बार हम अपने चैनल पे डिस्कस कर चुके हैं, आपको पता होगा, आंसर हो जाएगा मलेरिया। मलेरिया जो बीमारी होती है उसमें जिसका यूज करा जाता है वो रहेगी क्विनिन। क्विनिन का यूज करा जाता है मलेरिया की ट्रीटमेंट के लिए। What is the chemical name of milk of magnesia? Milk of magnesia का केमिकल नेम क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो होता है ये केमिकल नेम होता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का। Sunburn festival is celebrated in which state? Sunburn festival कौन सी स्टेट का फेस्टिवल है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गोवा। इंडिया की जो सबसे छोटी स्टेट है वहां पे सेलिब्रेट किया जाता है सनबर्न फेस्टिवल को। Phad painting are related to which state of India? तो पाड़ पेंटिंग कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान स्टेट की ये काफी फेमस पेंटिंग रहेगी Phad painting. Khanjar is a joint special force military exercise between India and dash. तो खंजर जो है ये एक joint special force military exercise है इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में? तो हमारा आंसर हो जाएगा किर्गिस्तान। किर्गिस्तान और इंडिया के बीच में एक joint special force military exercise होती है जिसका नाम रहेगा Khanjar. Dilwara Jain temples is located in which state of India? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान स्टेट में ही लोकेटेड है Dilwara Jain temples. Believe what life and cricket taught me is the autobiography of. तो believe what life and cricket taught me किसकी आत्मकथा है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुरेश रैना। इंडियन क्रिकेटर हैं सुरेश रैना, जिन्होंने अपना जो संन्यास है वो ले लिया है। इनके द्वारा इनकी ही बुक लिखी गई है जिसका नाम रहेगा, टाइटल रहेगा believe what life and cricket taught me.
In which year was the Banaras Hindu University established by Pandit Madan Mohan Malviya? तो पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा बीएचयू बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को एस्टेब्लिश किया गया था, आपको ये तो पता चल गया। अब ये कौन से साल में किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1916, 1916 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को एस्टेब्लिश किया गया था। कहाँ पे है? तो बनारस। तो बनारस जो जगह है जिसको कि वाराणसी के नाम से भी जाना जाता है, कहाँ पे रहेगी? उत्तर प्रदेश में। तो यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी को पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा। What is the main function of lymphocytes? Lymphocytes का मेन फंक्शन क्या होता है? तो कोरोना वायरस के टाइम पे ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, क्योंकि जो कोरोना वायरस से लड़ने के लिए जिन चीज़ की ज़रूरत होती है उसका ही फॉर्मेशन किया जाता है, उसका ही प्रोडक्शन किया जाता है लिम्फोसाइट्स के द्वारा। तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज। तो एंटीबॉडीज बनाई जाती है लिम्फोसाइट्स के द्वारा, लिम्फोसाइट्स के द्वारा प्रोडक्शन किया जाता है एंटीबॉडीज का हमारी बॉडी में। Tadoba national park is located in which state of India? तो तडोबा जो है ये इंडिया में कौन सी स्टेट में लोकेटेड है और कौन सी स्टेट का सबसे पुराना नेशनल पार्क है? तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र स्टेट का सबसे पुराना नेशनल पार्क है तडोबा नेशनल पार्क, तो महाराष्ट्र स्टेट में लोकेटेड है। The Bhimbandh wildlife sanctuary is located in which state of India? तो भिम्बंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की भी आपको सेपरेट वीडियो जल्दी हमारे चैनल पे अच्छी वीडियो आपको पूरी डिटेल में प्रोवाइड कराई जाएगी। तो जितने भी टॉपिक्स होते हैं सबकी आपको वीडियो मिलेगी चैनल पे, बस आपको जल्दी बिल्कुल डिटेल में हम स्टार्ट कर रहे हैं एक सीरीज जिसमें आपको सारे टॉपिक जिस हर एक क्वेश्चन उससे रिलेटेड आपको उसमें प्रोवाइड कराया जाएगा। तो भिम्बंद वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बिहार। बिहार स्टेट में रहेगी Bhimbandh wildlife sanctuary. Who is known as the metro man of India? Metro man of India किसको बोलते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा ई श्रीधरन को मेट्रो मैन ऑफ इंडिया बोला जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि फादर ऑफ इंडियन रेलवेज किसको बोला जाता है, तो आपका आंसर हो जाएगा कौन हो जाएंगे? लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी को फादर ऑफ इंडियन रेलवेज बोला जाता है। Who among the following has written the book named India Wins Freedom? India Wins Freedom जो बुक है मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक है, किसके द्वारा लिखी गई? तो हमारा आंसर हो जाएगा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हैं जिनके द्वारा बुक लिखी गई है India wins freedom. Saga Dawa festival is celebrated in which state? Saga Dawa festival India की कौन सी स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सिक्किम। सिक्किम जो स्टेट है जो कि पॉपुलेशन में इंडिया की सबसे छोटी स्टेट मानी जाती है, जो कि पॉपुलेशन में जिसकी पॉपुलेशन सबसे कम है, तो यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है सागा दवा फेस्टिवल को।
Indian Institute of sugar cane research is located in, तो शुगर केन की बात करी जाए या शुगर की बात करी जाए तो इंडिया में शुगर या फिर शुगर केन की प्रोडक्शन जो होती है वो सबसे ज़्यादा कहाँ पे होती है, तो वो होती है उत्तर प्रदेश में। तो Indian Institute of sugar cane research कहाँ पे होगा, तो आपका आंसर हो जाएगा लखनऊ उत्तर प्रदेश। लखनऊ उत्तर प्रदेश में इंस्टीट्यूट है शुगर केन रिसर्च का। How much time human heart takes to beat one time, तो एवरेज अगर बात करी जाए एवरेज ह्यूमन बीइंग की, तो उसका एक बार धड़कने के लिए हार्ट जो एक बार धड़कता है उसमें कितना टाइम लगता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा point eight second, zero point eight second time लगता है एक बीट करने के लिए ह्यूमन हार्ट को। Who is the author of the book unfinished, unfinished book किसके द्वारा लिखी गई, कोई भी गलत नहीं कर सकता, प्रियंका चोपड़ा के द्वारा लिखी गई है unfinished book. Which gas is used for the ripening of fruits, तो फ्रूट्स जो होते हैं उनको पकाने के लिए, रिपनिंग जो होता है होता है पकाना, तो कौन सी गैस होती है जिसकी मदद से जो फ्रूट्स होते हैं उनको पकाया जाता है, तो हमारा आंसर हो जाएगा इथाइलिन। इथाइलिन गैस यूज करी जाती है फ्रूट्स को पकाने के लिए। तो ये क्वेश्चन भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The Nalanda university was founded by, Nalanda university किसके द्वारा फाउंड करी गई, तो हमारा आंसर हो जाएगा कुमार गुप्त। कुमार गुप्त ने फाउंड करा था नालंदा यूनिवर्सिटी को। लेकिन आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि नालंदा यूनिवर्सिटी कहाँ पे है, तो बिहार जो स्टेट है, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी भी आपको ध्यान रखनी है और नालंदा यूनिवर्सिटी भी, दोनों जो है दोनों कहाँ पे हैं, तो ये दोनों ही रहेंगी बिहार स्टेट में, जिसमें नालंदा यूनिवर्सिटी कुमार गुप्त के द्वारा फाउंड करी गई थी। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। Ultraviolet rays was discovered by, तो यूवी रेज किसके द्वारा डिस्कवर करी गई, तो हमारा आंसर हो जाएगा विलियम हर्शेल। विलियम हर्शेल के द्वारा डिस्कवर करा गया था, खोजा गया था अल्ट्रावायलेट रेज को। Who among the following was the last ruler of Lodi dynasty, तो लोधी डायनेस्टी के लास्ट रूलर कौन थे। अब आपको पता होगा बाबर जो है उन्होंने इन्वेट करा था इंडिया में, तो उन्होंने पहली लड़ाई जो इंडिया में लड़ी थी वो 1526 में पानीपत का युद्ध लड़ा था। तो किस किस के बीच में लड़ा गया था वो, तो पानीपत का जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत होती है वो बाबर और किसके बीच में लड़ी गई, तो हमारा आंसर हो जाएगा इब्राहिम लोधी। तो इब्राहिम लोधी और बाबर ने युद्ध लड़ा था 1526 में, जिसमें जो इब्राहिम लोधी थे इनको मार दिया गया था बाबर के द्वारा, और यही जो थे ये लास्ट रूलर थे लोधी डायनेस्टी के, और लोधी डायनेस्टी ही लास्ट दिल्ली सल्तनत जो है उसकी एक डायनेस्टी रहेगी। Ibn Battuta was a traveller from which among the following country, तो इब्न बतूता आपको पता होगा कौन सी कंट्री है, तो कौन सी कंट्री से थे, तो इब्न बतूता जो है एक मोरक्कन ट्रैवलर थे, तो कौन सी कंट्री हो जाएगी मोरक्को, मोरक्कन ट्रैवलर थे, तो ये आपको पता होगा। Who was the first defence minister of India, Bharat के पहले डिफेंस मिनिस्टर, तो हमारा आंसर हो जाएगा बलदेव सिंह। बलदेव सिंह भारत के पहले डिफेंस मिनिस्टर थे। इंडिया के करंट टाइम में डिफेंस मिनिस्टर कौन है, Rajnath Singh.
Sati pratha was abolished by which governor general in 1829? तो 1829 में जो सती प्रैक्टिस होती है, जो सती प्रथा होती है, उसको खत्म कर दिया गया था, एबोलिश कर दिया गया था कौन से गवर्नर जनरल के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा विलियम बेंटिक। विलियम बेंटिक ने सती प्रैक्टिस को बंद कर दिया था इंडिया के अंदर 1829 में। B Sai Praneeth is an Indian player related to which sport? B Sai Praneeth जो है एक इंडियन प्लेयर हैं, कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है? बैडमिंटन से रिलेटेड है। Which image is printed on the back side of 2000 rupee note? तो 2000 रुपए का जो नोट है, नया नोट है, उसके पीछे किसकी इमेज होती है? तो आपको पता है मंगलयान जो है उसकी इमेज होती है 2000 नोट के पीछे की साइड पे। Which of the following hormone is called life saving hormone? तो लाइफ सेविंग हार्मोन कौन से हार्मोन को बोला जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एड्रिनल। एड्रिनल हार्मोन को लाइफ सेविंग हार्मोन बोला जाता है। क्यों बोला जाता है? तो आपको पता होगा कि एड्रिनल ग्लैंड जो होता है, हमारा जो बॉडी में ब्लड प्रेशर होता है उसको कंट्रोल करा जाता है एड्रिनल ग्लैंड के द्वारा। और ये कहाँ पे प्रेजेंट होता है? जो एड्रिनल ग्लैंड होती है कहाँ पे प्रेजेंट होती है? तो हमारी जो किडनी होती है उनके अपर साइड एक ट्रायंगुलर शेप में ग्लैंड होती है जिसको कि एड्रिनल ग्लैंड बोला जाता है। दोनों किडनी के अपर साइड में होती है, तो दो एड्रिनल ग्लैंड होती है बॉडी में, और एड्रिनल हार्मोन को लाइफ सेविंग हार्मोन इसी वजह से बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The author of the book the struggle in my life, struggle in my life जो है इसके ऑथर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नेल्सन मंडेला। नेल्सन मंडेला जो है ये साउथ अफ्रीका से रिलेटेड रहेंगे, इनके द्वारा बुक लिखी गई है the struggle in my life. Important क्यों रहते हैं? क्योंकि इनको भारत रत्न अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है और ये दूसरे नंबर के नॉन इंडियन रहेंगे जिनको भारत रत्न अवार्ड दिया गया था। पहले कौन रहते हैं? तो खान अब्दुल गफ्फार खान जो है वो पहले नॉन इंडियन थे जिनको भारत रत्न मिला था। वो कौन सी कंट्री से थे? तो वो थे पाकिस्तान से, और नेल्सन मंडेला है साउथ अफ्रीका से। तो नेल्सन मंडेला के द्वारा बुक लिखी गई है the struggle in my life. Bardoli Satyagraha was happened in which year? तो बरदोली सत्याग्रह जो है ये कब हुआ था, इसका ईयर आपसे पूछा गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा 1928। 1928 में बरदोली सत्याग्रह जो है ये हुआ था। लेकिन आपसे यहाँ पे ज़्यादातर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बरदोली सत्याग्रह किसके द्वारा लीड करा गया था, तो आपका आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। सरदार वल्लभ भाई पटेल जो हैं इनके द्वारा लीड करा गया था बरदोली सत्याग्रह को, ये आपको ध्यान रखना है। First battle of Tarain was fought in the year. पहली बैटल जो हुई थी तराइन की, ये कब, कहाँ पे, ये कब हुई थी? तो आपका आंसर हो जाएगा 1191। 1191 में पहली बैटल हुई थी तराइन की। दो युद्ध हुए थे तराइन के, पहले हुआ था 1191 में और दूसरा हुआ था 1192 में।
What is the name of the parliament of Afghanistan? Afghanistan की पार्लियामेंट का क्या नाम है? तो अफगानिस्तान में आप सबको पता ही है कितना बड़ा मुद्दा चल रहा है तालिबान से रिलेटेड, तो इसलिए अफगानिस्तान से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन आगे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो अफगानिस्तान की पार्लियामेंट का नाम क्या है? तो शोर जो है ये पार्लियामेंट का नाम है अफगानिस्तान की, और इंडिया के द्वारा ही पार्लियामेंट को डेवलप किया गया था अफगानिस्तान की, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमारी ई बुक को बाय कर लें। 2000 क्वेश्चंस की ई बुक रहेगी नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, और 600 प्लस क्वेश्चन रहेंगे करंट अफेयर के जनवरी से जून तक के, वो मिलेगी आपको ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में। आप दोनों को बाय कर सकते हैं। उसके अलावा प्लेलिस्ट रहेगी ऑल स्टैटिक gk टॉपिक के नाम से, आप उसको देख सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उसमें जितने भी स्टैटिक gk के टॉपिक्स हैं 150 प्लस टॉपिक्स आपको उसमें मिलेंगे, डिटेल में डिस्कस करे गए हैं, आप उनकी सेपरेट वीडियोस को देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।